आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप Signal App Par Lock kaise लगा सकते हैं, तो आइए जानते हैं। तो यहाँ पर इसके लिए आपको एक ऐप डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। तो आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है app lock A double P L O C K. आप इसे सर्च कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर जो एप्लीकेशन आएगी आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में। तो इंस्टॉल होने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक पैटर्न क्रिएट कर लेना है जो भी आप लॉक लगाना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कंफर्म कर लेना है, यानी कि दोबारा से पैटर्न लॉक लगा दीजिए। उसके बाद एग्री एंड स्टार्ट पर टच करना है और यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है और यहाँ पर आपको Signal App ढूंढ लेना है। तो यहाँ पर आपको Signal App मिल जाएगा। तो आपको इसके सामने एक लॉक सा आइकन मिलेगा, आपको इस लॉक पर टच करना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे परमिट मांगेगा तो आपको परमिट पर टच करना है। उसके बाद यहाँ पर इसकी एक्सेस अलाउ कर देनी है सेटिंग से। तो अलाउ करने के लिए आपकी सेटिंग्स खुद ओपन हो जाएंगी और यहाँ पर आपको ऐप लॉक पर टच करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, इसे ऑन कर दीजिए। ऑन करने के बाद यहाँ पर अब आप देख सकते हैं हमारा Signal App लॉक हो चुका है। इसके सामने यहाँ पर ये ताला सा लग चुका है। तो यहाँ पर अब हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Signal App Par Lock लग चुका है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।